Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस हम लोग इंडियन इकोनॉमिक बुक कर रहे थे, उसमें चैप्टर सेकंड Indian economy 1950-1990 कर रहे थे, राइट। और उसमें हम पहुंच चुके थे गाइस हमारी जो पॉलिसीज थी Agriculture सेक्टर को बदलने की, कैसे हम अपने Agriculture सेक्टर को बदल सकते हैं। तो इसमें गाइस फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था लैंड रिफॉर्म, यानी कि हमने अपने ज़मीनी तौर पर क्या चेंजेस करे। आज के इस वीडियो में गाइस Green Revolution जो कि हमारी दूसरी पॉलिसी थी उसे देखेंगे। सो Green Revolution का मतलब क्या होता है? Green Revolution को हिंदी में बोलते हैं हरित क्रांति, यानी कि हरे भरे हमारे खेतों में क्रांति आ गई थी, एक रेवोल्यूशन आया था, एक बड़ा चेंज आया था। और वो चेंज क्या था गाइस कि हमारी खेती बढ़ गई थी, यानी कि बढ़ गई थी बोले तो यानी कि कई गुना बढ़ गई थी। और वो कैसे पॉसिबल हो पाया था गाइस? तो वो हो पाया था एच वाई वी सीड्स के थ्रू, यानी कि एच बोले तो high yielding variety seeds, high yielding variety seeds की वजह से हमारी खेती बहुत गुना बढ़ गई थी। सो, उसे Green Revolution कहा जाता है। So refers to a large increase in production of food grains. Large increase in production किस चीज़ का? फूड ग्रेन्स का, due to use of high yielding variety seeds. तो इसकी शॉर्ट फॉर्म में एच वाई वी कहते हैं और full form high yielding variety seeds कहते हैं। ठीक है गाइस, अब ये जो आया था ना गाइस, ये आया था 1966 में और उस समय जो सीज़न था वो था खरीफ का। तो खरीफ सीज़न में हमने इसको अडॉप्ट किया था। इसके लिए जो चीज़ ज़रूरी होती है, ये सक्सेसफुल कब होता है, सक्सेसफुल ड्यू टू, क्यों हुआ सक्सेसफुल, किन वजहों से ये सक्सेसफुल होता है या कौन सी चीज़ें जो हमें ज़रूरी होती है। तो गाइस सबसे पहले हमें सीड्स चाहिए, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, लेकिन इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी चीज़ है guys, that is irrigation facility. यानी कि ये तभी सक्सेसफुल हो सकता है जहाँ पे इरिगेशन यानी कि पानी की फैसिलिटी होगी, ट्यूबवेल होंगे जहाँ पे हम अपने खेतों में पानी डाल सकते हैं। अगर पानी नहीं है तो हम इसे नहीं अप्लाई कर सकते, क्योंकि फिर इसमें जो है पानी की मात्रा इस खेती के लिए, इन बीजों के लिए पानी की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स भी हमें चाहिए। फर्टिलाइजर्स बोले तो खाद हमें चाहिए, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, कीटनाशक हमें चाहिए होते हैं, क्योंकि ये इस इन बीजों के द्वारा जो खेती होती है ना उस पर काफ़ी ज़्यादा रिस्क होता है पेस्ट अटैक का। ठीक है, तो हमें यानी कि पानी के साथ साथ पेस्ट अटैक के भी साधन चाहिए थे, पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड्स चाहिए थे, तभी हम इसे सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तभी हमारे देश में भी सक्सेसफुली अप्लाई हुआ था, क्योंकि हमने सीड्स के साथ साथ इरिगेशन फैसिलिटी भी दी, फर्टिलाइजर्स भी दिए, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स भी दिए थे। ठीक है, ये चीज़ समझ आई। अब आपको पता है कि इनिशियली जो मिड नाइनटीन सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में जो समय था, क्योंकि ये आया ही उन्नीस सौ छियासठ में था, तो सबसे पहले तीन स्टेट थी इंडिया की जहाँ पे इसे लागू किया गया था, मतलब जहाँ पे इसका बेनिफिट उठाया गया था। तो वो कौन सी तीन स्टेट थी गाइस? पहला था हमारा पंजाब। देखो पंजाब से भी बहुत नदियाँ होके निकलती है तो वहाँ पे भी पानी की फैसिलिटी बहुत थी। दूसरा आंध्र प्रदेश एंड तीसरा तमिलनाडु, ठीक है। तो यहाँ पर तीन स्टेट्स ने इसका बेनिफिट उठाया था इनिशियली फर्स्ट फेज में, यानी कि मिड 1960 टू सेवेंटीज़ में, और उसके बाद हमारे देश में इसको पूरे देश में लागू किया गया, राइट। ये इन्फॉर्मेशन आपको समझ आई। अब इसके बाद गाइज इसका क्या इफ़ेक्ट हुआ, यानी कि इफ़ेक्ट क्या हुआ जब हमने इस क्रांति को यूज़ किया तब क्या इफ़ेक्ट हुआ। तो सबसे पहला था गाइज अटेनिंग मार्केट सरप्लस, यानी कि हमारे पास इतनी खेती होने लग गई थी, इतना फूड ग्रेन आने लग गया था कि हम लोग अगर बेच भी दें तो भी बच रहा था। अटेनिंग मार्केट सरप्लस, अपने लिए भी हम रख लेते थे, मार्केट के लिए भी रख लेते थे, फिर भी बचता था। तो उसी का क्या हुआ, बफर स्टॉक हो गया हमारे पास फूड ग्रेन का, यानी कि गवर्नमेंट के पास अब इतना अनाज बचा रहता था कि अगर आने वाले समय में नहीं भी होगा तो हमारी गवर्नमेंट हमारे लिए कर सकती है। थर्ड गाइस क्या हुआ, benefit to low income group. Low income group को कैसे बेनिफिट हुआ, क्योंकि अनाज की जब इतनी ज़्यादा मात्रा हुई तो रेट्स भी कम हुए और हर एक पर्सन जो है अब इसे अफोर्ड करने लग गया, ठीक है। तो ये बेनिफिट हुआ था हमारे किस चीज़ को, हाँ हमें बेनिफिट हुआ था किस चीज़ से, Green Revolution से। क्या हम अब मार्केट सरप्लस में आ गए थे, यानी कि सामान अब सिर्फ हम सबसे पहले पता क्या था, पहले हम सबसिस्टेंस फार्मिंग पे थे, हम उतना ही उगा पाते थे जितना हमें ज़रूरी होता था, हमारे आवश्यकता के लिए उतना ही उगा पाते थे। लेकिन अब मार्केट में बेच पा रहे हैं, मार्केट सरप्लस है, बिक भी रहा है और बच भी रहा है। तो दोनों सिचुएशन हम लोगों के पास आ गई थी, हम मार्केट सरप्लस में आ चुके थे, मार्केट में बिक भी जाएगा फिर भी बचेगा, और बफर स्टॉक बन गए थे, गवर्नमेंट के पास बहुत सारा स्टॉक बना पड़ा था और लो लो इनकम ग्रुप को गाइस इस चीज़ का बेनिफिट हुआ था। अब Green Revolution को जब गाइस हम लोग पढ़ते हैं तो हमें एक चीज़ का जो रिस्क रहता है वो कौन सा होता है कि ये वाली जो खेती होती है इस पर पेस्ट अटैक बहुत ज़्यादा होता है नॉर्मल खेती से, यानी कि इन पर कीड़े ज़्यादा लगते हैं, कीड़े इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड बहुत ज़्यादा लगते हैं, इंसेक्ट्स एंड पेस्ट बहुत ज़्यादा लगते हैं, तो इसलिए इनको इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये था गाइस Green Revolution. अभी हम नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर जो डिबेट हुआ था उसको देखेंगे। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट है आप मेरे से youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey पूछ सकते हैं। Thank you.